हेलो फ्रेंड्स क्या साब सब लोग तो फ्रेंड्स आज की वीडियो के तरह मैं आपको बताऊंगा यूपिटेट का एक्जाम आपका 28 नॉम्बर को होगा या नहीं होगा देखें पिछले दो-तिन दिन से वट्सप पर अच्छे खासे मैसिज बच्चों ने भरे हुए कि यूपिटेट का एक्जाम भी आपका 28 नॉम्बर को होगा अब बच्चे बड़े कंफ्यूज हो गए और खासकर वो बच्चे जिन्हों ने दोनों ही एक्जाम के अंदर जो पार्टिसिपेट करेंगे अब देखें अगर मैं अपने अकूडिंग बताऊं तो आपका यूप यूपिटेट का डिसिजन लिया गया था कि यूपिटेट का जो एक्जाम है 28 नॉम्बर को ले लेंगे तो मेरे अपका डेट आगे नहीं जाएगी आपका एक्जाम आपका 28 नॉम्बर को ही होगा तो आप लोग अभी इनननेसेसरी कोशन के अंदर मत पढ़िए मैंने आप आपको जवाब दे दिया है इसके बावजूद भी अगर आप कोशन पूछते कि सर होगा या आगे जाएगा तो आप लोग अपना टाइम वेस्ट कर रहो क्योंकि आपका एक्जाम बिल्कुल नजदीक आ गया 28 तारीक आपकी नजदीक आ गई इन सब चीजों में क्यों वेस्ट कर रहे हो पेपर आपका नजदीक आ गया है और अपनी तयारी और ज़्याद आप लोग कर दीजे जब मैं इतनी तयारी करो रहा हुँ तो आप लोगोंको मुझे जादे तयारी करने ही क्योंकि एक्जाम आपको अपना पास खरन आ है तो और जो UPSI की डेट है वो भी आपके 28 को ही होगी तो उसका भी मुझे नहीं लगता चेंज होने का मूंद उसका कुछ दिख रहा है क्योंकि आयोग ने उसके अंदर ऐसा कुछ भी नहीं लिखा हुआ है ठीक है अब इसके अंदर देखें अकर बच्छे कोड जाएंगे तो आपके 28 को ही होगा और इसी के कोडिंग आपको अपनी तयारी करनी है तो कल आप लोग ठीक 8 बजे आ जाना मेरी यूट्यूब चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आप लोगों के लिए मैराथिन किलास मेंने स्टार्ट की हुई है तो कल ठीक 8 बजे आजाना कल आप की CDB की मैराथिन किलास होने वाली है और बड़ी महत्पून किलास होने वाली है कल की 8 बजे ठीक है और आई ओप आपके इसका कुर्शन का अंसर भी मिल गया होगा है जो आप लोग यह परिसांते यूपिटेट की डेट को लेकर तो चले फ्रेंस कल मिलते है ठीक 8 बजे मैर अपनी तैयारी पूरी तेज कर दो क्योंकि आपके जो एक्जाम की डेटे बिलकुल नजदीक आई गई है थेंक्यूं